आचारे संकर जब अपने अध्वेक ज्यान से प्रिपूर्ण होकर के आजे की साधना के लिए वे कासी में आये तो कासी में साकसाथ भग्वान विश्वनात ने उनकी परिक्सा लेनी चाहिए और वोने इस बात को देखा कि प्राता काल जब ब्रह्म मूर्थ में आदिसंकर गंगास्नान के लिए जा रहे होते हैं तो वहाँ सबसे अच्छूत कही जाने वाली एक सामान्य बैक्ति के रूप में वो उनके मार्क के सामने खड़े हो जाते हैं तो स्वाभाई प्रूप से आदिसंकर के मूँ से निकलता है हटो मेरे मार्ग से हटो तो सामने से जो चंडाल होता है वहाँ एक प्रस्न पूशता है कि आप तो अपने आपको अद्वेत ज्यान की मर्बग्य मानते हैं आप किसको हटाना चाहते हैं आपका ज्यान क्या इस भौतिक काया को देख रही है इस भौतिक काया के अंदर बसेवे ब्रह्म को देख रही है अगर ब्रह्म सत्य है तो जो ब्रह्म आपकी अंदर है वही मेरे अंदर भी है और इस ब्रह्म सत्य को जान करके अगर आप इस ब्रह्म को ठुकरा रहे हैं तो इसका मतलब आप का ये ज्ञान सत्य नहीं है तो उन्होंने वह बहुचक थे ये एक चंडाल के मुँझे इस परकार की बात उन्होंने कहा कि आप कौन है? मैं जानना चाहता हूँ उन्होंने कहा कि जिस ग्यान अब्यापी की साधना के लिए दुरुभाके से वो ग्यान अब्यापी आज लोग उसको दूसरे सब्कों में मस्जित कहते हैं लेकिन वो ग्यान अब्यापी साखसाथ विश्वनात ही है जिस ग्यान अबाती की पास्थना के लिए आप केरल से चल करके हाँ आए है मैं उसका साकसाथ स्वरूप विश्वनाथ हो तो अहां उनके सामने नत्मस्तक होते हैं और उन्हें इस बात का पस्याताप होता है कि नहीं यह जो भौतिक अस्प्रिस्यता है यह न केवल साधना के मारक का सबसे बड़ी बाधा है बनके राश्टी एकपा और खंड़ता की भी सबसे बड़ी बाधा है और इस बड़ी बाधा को अगर हमारे समास में समझा होता तो यह देश कभी गुलाम नहीं होता